Welcome back, free me Jano. चलिए जानते हैं कैसा रहेगा आज देश भर के मौसम का हाल। वीडियो की शुरुआत की जाए उससे पहले कमेंट सेक्शन में अपने जिले का नाम जरूर बताएं। साथ ही अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। आपको बता दें कि दिल्ली, यूपी में बारिश, जानिए बिहार, झारखंड सहित अन्य राज्यों का हाल। दक्षिण तमिलनाडु के अलावा केरल और लक्षद्वीप में बारिश के आसार नजर आ रहे हैं। इसके अलावा अंडमान निकोबार द्वीप समूह में अगले 5 दिनों तक बारिश होने की संभावना। मौसम विभाग के अनुसार उत्तर प्रदेश में कई जिलों में बादल छाने के साथ इस सप्ताह हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। इसके अलावा अंडमान निकोबार द्वीप समूह में अगले 5 दिनों तक बारिश होने की संभावना। चलिए जानते हैं कैसा रहेगा यूपी का हाल। मौसम विभाग के अनुसार उत्तर प्रदेश में कई जिलों में बादल छाने के साथ इस सप्ताह हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। बारिश की वजह से थोड़ी ज्यादा सर्दी लोग महसूस करेंगे। जैसे जैसे ये सप्ताह आगे बढ़ेगा तापमान में बढ़ोतरी दर्ज की जाएगी। बिहार का मौसम, मौसम में बदलाव के कारण बिहार के लोगों को थोड़ी राहत मिली है। अब अगले कुछ दिनों तक उत्तर बिहार के जिलों में आसमान साफ और मौसम शुष्क रहेगा। अगले 3 से 4 दिनों तक बारिश की संभावना। मौसम विभाग की माने तो तमिलनाडु के तटीय इलाकों में उत्तर पूर्वी हवाएं चल रही हैं, जिसकी वजह से अगले 3 से 4 दिनों तक बारिश की संभावना है। राजस्थान के कुछ इलाकों में रात में सर्दी का असर जारी। राजस्थान के कुछ इलाकों में रात में सर्दी जारी रहेगी। हालांकि अधिकतम तापमान 33 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच गया है। मौसम विभाग के अनुसार बीती रात करौली में न्यूनतम तापमान 4.4 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। अलवर में 5.0, चित्तौड़गढ़ में 5.7, अंता में 5.9, भीलवाड़ा में 6.6, संगरिया सवाई माधोपुर में 7.8 डिग्री, बूंदी में 8.0 डिग्री और पिलानी में 8.7 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। वहीं दिल्ली में आसमान साफ रहा। मौसम विभाग की माने तो सुबह शाम ठंड पड़ रही है। हालांकि सुबह के वक्त कोहरा रहता है, लेकिन मौसम विभाग के अनुसार मंगलवार से गुरुवार तक सुबह और रात में घना कोहरा पड़ेगा, जबकि शुक्रवार को मौसम में बदलाव दिखेगा। आकाश में बादल छाए रहेंगे। कुछ इलाकों में गरज के साथ बूंदाबांदी के आसार हैं। अगले दिन शनिवार को आकाश साफ रहेगा। वहीं झारखंड में मौसम का मिजाज बदलने वाला है। फिलहाल आसमान साफ है, लेकिन 16 फरवरी से मौसम बदलने का अनुमान है। ये सिलसिला करीब एक हफ्ते तक चलने की संभावना। वहीं मौसम विभाग ने 19 फरवरी को राज्य के 1-2 स्थानों पर हल्के से मध्यम दर्जे की बारिश की संभावना जताई है। आईएमडी की माने तो देश के अधिकांश भागों का मौसम खुशनुमा रहेगा। अगले 2 दिनों तक उत्तर पश्चिमी भारत और मध्य भारत में तापमान 2 से 4 डिग्री की वृद्धि के आसार हैं। 17 से 20 फरवरी के बीच एक पश्चिमी विक्षोभ आएगा, जिससे उत्तर पश्चिम भारत प्रभावित हो सकता है। तो दोस्तों, ये जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबा दें, जिससे कि हम आपको हर रोज ताज़ा अपडेट से रूबरू कराते रहें। तो बने रहिए हमारे साथ। Thanks for watching.